Welcome back to healthy tips with Sita Tamanna. आज मैं आपको सिखाऊंगी चटपटा और हेल्दी स्नैक।
आप देख सकते हैं मूंग की दाल को मैंने रात को सोक करने रख दिया था, ये हो चुकी है। अपना पानी ड्रेन कर दूंगी।
आप देख सकते हो ये मूंग दाल को मैंने स्टेनलेस स्टील के स्टेनर में डाल दिया है ताकि जो भी बचा हुआ पानी है वो नीचे आ जाए। मैंने एक पतीला रख दिया है ताकि पानी उसमें ड्रेन हो जाए। और अब मैं इसको एक प्लेट से ढक दूंगी स्टील की। सुबह तक मैं देखूंगी तो इसमें अच्छे से अंकुरित हो चुकी होगी, स्प्राउट्स बन चुके होंगे। गाइस आप देख सकते हैं मैंने ये दाल भिगोई थी मूंग की, अब ये अंकुरित हो चुकी है, अच्छे से स्प्राउट बन चुके हैं। अब मैं इसकी हेल्दी चाट बनाऊंगी।
ये मैं अपने लिए हेल्दी चाट बना रही हूँ। ये वेट लूज़ के लिए अच्छी है। अगर आपको वज़न कम करना चाहते हैं आप तो इस तरह की हेल्दी चाट आप बना के कभी भी खा सकते हैं। एज ए स्नैक्स भी खा सकते हैं, एज ए ब्रेकफास्ट भी आप खा सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने चाट डाल ली और आप देख सकते हैं ये देखिए टमाटर है, एक और प्याज मैंने काटे। अब देखिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। ये थोड़े से प्याज डाल लिए मैंने और ये थोड़े से टमाटर डाल लिए। देखिए जितना आपको अच्छा लगता है, ठीक है। फिर उसके बाद
गाइस आप देख सकते हैं ये हल्दीराम का नमकीन है, नवरत्न मिक्सचर है और ये नमकीन बहुत ही टेस्टी लगता है, स्पाइसी है, चटपटा है और इसमें एवरीथिंग है, थोड़े चिप्स हैं, मूंगफली भी है, सब कुछ है। और ये देख सकते हो हल्दीराम का ये सॉल्टेड पीनट है, ये हेल्दी है। ये मैं गाइस आप देख सकते हैं अब मैं हल्दीराम के पीनट ऐड कर रही हूँ, ये सॉल्टेड है, ये हेल्दी होते हैं। अब हम डालेंगे मेरा चटपटा स्नैक्स नमकीन ऐड करेंगे चटपटा और स्पाइसी, और थोड़े से और पीनट ऐड कर देंगे। इसको बनाते हुए मेरे मुंह में पानी आ रहा है गाइस, ये बहुत ही टेस्टी लगता है।
आप देख सकते हो किशमिश है, ये बहुत ही हेल्दी होती है। आप शुगर ऐड कर सकते हो, पर मुझे ये वेट लूज़ के लिए बनाना है ये हेल्दी चाट, तो मैं शुगर ऐड नहीं करूँगी, मैं किशमिश ऐड कर रही हूँ ताकि मुझे खट्टा मीठा टेस्ट आए। आप देख सकते हैं ये भी मैंने ऐड कर लिए। अब ये है नींबू, आप देखते हैं मैंने इसके बीज निकाल दिए। अब मैं इसको निचोड़ रही हूँ नींबू को इसमें। इससे जो मेरा चाट है बहुत ही टेस्टी हो जाएगा फ्लेवर। इसमें मैं नमक ऐड नहीं कर रही हूँ, आप चाहो तो कर लेना, क्योंकि ऑलरेडी जो मैंने ये नमकीन ऐड की है इसके अंदर नमक है और ये जो पीनट है ये भी सॉल्टेड है, इसलिए मैंने नहीं ऐड किया। आप चाहो तो उसमें चाट मसाला ऐड कर सकते हो, बट मैं विदाउट चाट मसाला ही खाना चाहूँगी।
गाइस आप देख सकते हैं मेरा ये हेल्दी चटपटा स्नैक्स बन के रेडी हो चुका है। मैं खाने के लिए रेडी हूँ। आप इसे कभी भी खा सकते हो, एज अ स्नैक्स भी खा सकते हो, एज अ ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हो, एनी टाइम कहीं भी खा सकते हो, कोई भी इसे खा सकता है। ये बहुत ही हेल्दी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें।
गाइस, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि मैं आपके लिए इसी तरह हेल्दी रेसिपीज़ और हेल्दी टिप्स लाती रहूँ। आप मेरे चैनल में मेरी अनबॉक्सिंग की वीडियोस देख सकते हैं, वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। मेरी वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।